अगर दुनिया सोच रही है कि 41 किलोमीटर लंबी और 10 किलोमीटर चौड़ी गाजा पट्टी में ही जंग चल रही है तो ये बहुत बड़ा भ्रम है अब पूरे मिडल इस से लेकर पश्चिमी एशिया तक भयंकर बारुदी दुमा के शुरू हो चुके है इसराइल गाजा से लेकर लेबनान तक और लेबनान से लेकर सीरिया तक 6 फ्रंट पर जंग करने का दावा कर रहा है जब कि हमास, हिजबुला और अब इरान दावा कर रहे हैं कि उनके लड़ाके इसराइल से तब तक जंग करेंगे जब तक कि इसराइल का वजूद खत्म नहीं हो जाता यहुदी देश इसराइल से नफरत का आलम ये हो चुका है कि अब इसराइल पर 400 से ज़्यादा आत्पंगाती हमले करने की तैयारी अकेले इरान ही कर रहा है इरान ऐसा क्यों कर रहा है? इसे ज़रा समझ लीजिए इरान के दावों के मताबिक इस्लामिक रिवलुशनरी कार्ड कॉप्स के ब्रिगेडिय जनरल सेद रजी मुसावी को इसराइल ने सीरिया में मार डाला है दावों के मताबिक मुसावी को हवाई हमले में इसराइल ने मारा है इधर Middle East से जुड़े जानकारों के मताबिक इरान के ब्रिगेडिय जनरल सेद रजी मुसावा के मारे जाने से पूरे Middle East और पश्चिमेशा में बहुत बड़ी जंग शुरू होने वाली है ब्रिगेडिय जनरल की मौत इरान का बारूदी बदला इरान के राष्ट्रपती इबराहीम रईसी ने साफ कहा कि सीरिया में हवाई हमले में ब्रिगेडिय जनरल रजी मुसावी को मारने के लिए इसराइल को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी इरानी राष्ट्रपती ने साव कहा बिना कोई शक के ये कारवाई क्षेतर में कबजा करने वाले जायोनी शासन यानि इसराइल की हताशा, असहायता और अक्षम दाका एक और संकेत है इरानी कमांडर सेयन रजी मुसावा की सीरिया में हत्या के बाल पूरे एरान में जबरदस आख्रोश है एरान की विदेशमंत्री ने इसराइल को तबाह करने तक की धमकी देदी है मुसावी की हत्या को लेकर इरान में जगा जगा प्रदरशन हो रहा है इस्राइली स्ट्राइक से बढ़के एरान ने अब बदले की योजना बनाई है उधर इस्राइली रक्षामंत्री गैलेंट ने भी इस बात को स्विकार किया है कि गाजा में चल रहे युद्ध के बीच इस्राइल पर साथ अलग-अलग थेट्रों में हमले जारी है अलाकि उन्होंने छे फ्रंट पर जोरदार परटबार का दावा भी किया है अब सवाल उठता है आगिर इस्राइल ने सीरिया में घुसकर इरानी कमांडर ब्रिगेडिया जनरल सेद रजी मुसावी को क्यो मार डाला आईए कुछ और खास जनकारी भी आपसे साजा करते हैं दरसल ब्रिगेडिया जनरल साइद रजी मुसावी की मौत से इरान बुरी तरह से बौखला गया ये पूरी टीटेल देखे इस वक्त आपके सामने मौजूद है इरान ने धंकी दी कि इसरेल के अंत की उल्टी जो गिनती है वो अब शुरू हो चुकी है साथ ही साथ हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे सिरिया के उत्री पूर्वी दम selfie में आई-र जीसी के बिर्गेडिया जनरल रजी मौसवी को मारा गया और एरानी मीडिया की खबर यहां पर क्या कहती है एरानी मीडिया की खबरों के मताबिक ब्रिगेडिया जनरल मुसावी दोपर दो बजे तक एरानी दूतावास में मौजूद थे दूतावास दोपर करीब एक बज़े घर में धमाका होता है और बगीचे में जाकर लाश गर जाती है जी हाँ दोपर दो बज़ तीन बज़े का वो वक्त था जब ब्रिगेडिया जनरल मुसावी घर पहुंचे घर पहुंचने के बाठीक उसी वक्त एरानी दावों के मताबिक इसरेल की तीन मिसाईलों ने ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी के घर को कुछ इस तरह से उड़ा दिया और इसके बाद आपको ये बताते हैं हुआ क्या चश्मदीदों ने जो देखा उसके मताबक अब आपको बता रहे हैं इसरेली मिसाईलों का धमाका इतना जूरदार था इतना जबरदस और खौफनाक था कि ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी का या दो पहर तीन बज़े और घर में धमाका होता है और लाज जो है वो बगीचे में गिर जाती है बताया ये भी जा रहा है कि मुसावी इरानी सेना के कमांडर कासम सुलेमानी के सहियोगी थे यानि कि सहियोगी यहाँ पर बताए गए जिने अमेरिका ने साल 2020 में मार गिरा में एरान के सेन अभियानो को काडिनेट कर रहे थे यानी जिनका जिकर स्वक्त हम यहाँ पर कर रहे हैं हिजबुल्ला को हतिया सप्लाई कर रहे थे और हमास की भी पूरी पूरी मदद कर रहे थे इसरेल का भी ये दावा है कि मुसावी लगातर लगातर इसरेल पर कुछ दावों के मुताबिक एरान ने अपने कमांडर मुसावी की हत्या का बदला लेने के लिए इसराइल के खिलाव एक खतरनाख प्लैन बनाया है इरान ने फिदाईन हमलों से इसराइल को दहराने की योजना बनाई है इसके लिए अफगान लडाकों की भष्थी कर रहा है सुतरों के मताबिक अफगान लडाके इसराइल पर आत्मगाती हमले करेंगे गाजा जंग और सीरिया में इसराइली स्ट्राइक से बढ़के इरान का प्लान दुनिया भर में इसराइली ठिकानों को निशाना बनाने का है इरान इसराइल में आत्पंगाती हमले कर सकता है इसके लिए उसने खतरनाक प्लैनिंग की है सुत्रों के मताबिक जनरल हामेद अब्दुलाही के नेट रुत्वों में एरान के इसलामिक रिबॉलुशनरी गार्ड कॉप्स आरपार की जंग की तैयारी कर रहे हैं सुत्रों के दावों के मताबिक आई आर जीएस के कुद्स फोर्स की यूनिट चार सो इसराइली ठिकानों को चिन्हित कर चुकी है जहां पर आत्मगाती हमले की योजना है इसके लिए अफगान लड़ाकों की बकायदा भरती भी जारी है अपने समर्थक समुहों के खिलाफ इसराइल और अमेरिकी स्ट्राइक से बौखराए इरान ने आक्रमक रुख अक्तियार कर लिया है साल 2020 में इरान के टॉप कमांडर कासिम सुलिमानी को अमेरिका ने इसी तरह से हवाई हमले में मार डाला था ठीक उसी तरह से इसराइल ने ब्रिगेडिया जनरल मोसावी को मार डाला है इरान के विदेश मंत्री ने इसराइल की उल्टी गिंती का दावा करना शुरू कर दिया है प्रिगेडिय जन्रल सेद रजी मुसावी की शाहदत पर मैं इरान और सीरिया दोनों देशों के पती अपनी आर्दिक सम्वेदना व्यक्त करता हूँ इस सम्मान्निय शहीद ने आतंकवादियों के खिलाफ इरान और शेत्र की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए शहीद हज कासिम सुलिमानी के साथ कई वर्षों तक महदुरी से लड़ाई लडी अब तेल अवीब की एक कठिन उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है गाजा में भले ही इसराइली सेना ने बढ़त बना रखी हो लेकिन इसराइल के पी-ए-म नेतनियाहू को भी मानना पड़ा कि गाजा युद्ध में इसराइली सेनी काफी संख्या में मारे गए हैं जो हालात को और बत्तर बना रहे हैं यह हालात अब मिडल एस से लेकर पश्यमी एशिया तक खराब हो चुके हैं क्योंकि हूथी और इरान समर्थित कताईब हिजबुल्ला लड़ाकों ने विजराइल और अमेरिकी सेन्य अटों पर एक साथ हमले शुरू कर दिये हैं पहले आप यह जान लीजिए कि हूथी और इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिका पर कहां कहां हमला किया है अमेरिका ने ये तो नहीं बताया कि इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिकी सेना पर कब हमला किया था लेकिन ये जरूर बताया कि उत्तरी एराक में मौझूद अमेरिका के एरबिल एर बेस पर ड्रोन से हमला किया गया था अमेरिकी रक्षासचीब लॉइड आस्टिन के मुताबिक इराक में अमेरिका सैनिको पर ये हमला इरान समर्थित कताईब हिजबुला के लड़ाकों के इस हमले में वैसे तो कई अमेरिकी सैनिक घायल हुए लेकिन तीन सैनिक बेहत दम्थी रूप से घायल है कताईब हिजबुला ने अमेरिकी सैनिकों पर डोन से हमले कैसे किये इसकी जानकारी नहीं दी गई और नहीं घायल अमेरिकी सैनिकों के नाम बताई गए इराक में कताईब हिजबुला के हमलों से अमेरिका बॉखला गया है Middle East से लेकर पश्चिप एशिया तर इसराइल और अमेरिकी सेन्य ठिकानों पर हो रहे हमले साबित कर रहे हैं कि इरान रूस की शेह पर अब जंग में खुल कर खूदने लगा है हो थी चुन चुन कर समंदर में इसराइल और अमेरिकी जहाजों और टेंकरों पर हमले कर रहा है यही वज़ा है कि अब अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला के लडाकों पर ऐसा भीशन हमला किया है जिसकी वज़ा पश्चिब एश्या में जंग तेज होने के दावे किये जाने लगे है हम आपको बताते हैं कि अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला लडाकों पर जोरदार एर स्ट्राइक की है ज़रा देखे कैसे अमेरिकी रक्षा सचीव लॉयड आस्टिन के मुताबिक अमेरिकी सेना ने इरान समर्थिक कताईब हिजबुला पर भीशन हवाई हमले किये है कताईब हिजबुला पर अमेरिका ने ये हमले इराक और सीरिया में किये है सोंबार यानि 25 दिसंबर को अमेरिकी सेना ने कताईब हिजबुला पर हमला किया था लड़ाकों विमानों और मिसाइलों से इरान समर्थित कताईब हिजबुला लड़ाकों के तीन ठिकानों को अमेरिकी हमले में तबाह करने का दावा किया गया है खबर के मताबिक अमेरिकी सेनिकों के खायल होने के बाद राश्ट्रपती जो बाइडन ने इरान समर्थित मिलीशा समूहों के खिलाफ जवाबी कारवाई का आदेश दिया था जिसके बाद ये हमले किये गए अमेरिकी सेनिकों ने इराक में कताई विजगुला और कई समूहों की ओर से इस्तमाल की जाने वाली तीन ठिकानों पर हमले किये ये सटीव हमले इराक और सीरिया में अमेरिकी अधिकारियों के खिलाफ इरानी प्रायोजित मिलीशा हमलों का जवाब है कताई विजबुला सरीखे समूहों ने आर्विल एरवेस पर हमला किया था इसराइल और अमेरिका इस वक्त मिडल इस्ट और पश्चिमी एशिया में डबल युद्ध से जूज रहे हैं बी-म नेतनियाहू को लग रहा था कि हमास युद्ध विराम इसराइल की शर्तों पर जरूर करेगा लेकिन अब खबर आ रही है कि हमास के टॉप कमांडर्स ने साब दावा कर दिया है कि हमास सीजबुल नहीं करेगा और नहीं कोई समझोता वो आखिरी दम तक जंग करेगा गाजा पट्टी में इस वक्तरी गाजा से ज्यादा भीषण जंग दक्षनी गाजा में चल रही है हालात ये हो गए हैं कि इसराइल और हमास की जंग थमने की एक और उम्मीद को बड़ा जटका लगा है 24 दिसंबर को इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि हमास और इसलामिक जिहाद आतंकी संगठनों ने इजिप्ट यक हैं मिस्र के उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है जिसमें कहा गया था कि अगर ये दोनों संगठन गाजा की हुकूमत किसी तीसरी ताकत को सौब देते हैं तो इसराइल पर्मनेंट सीज फायर कर देगा लेकिन हमास के टॉप कमांडर्स ने इस प्रस्ताव को पूरी तरह से खारिश कर दिया है हम आपको हमास नेता येया सिन्वार का वो दावा दिखाने जा रहे हैं जिसमें इसराइल सेना को भारी दुपसान का दावा किया गया हमास के कसाई का दावा मार दिये 1500 इसराइली सैनिक इसराइल की मीडिया रिपोर्ट के मताविक हमास के टॉप नेता और कमांडर येया सिन्वार ने दावा भी किया कि हमास की सिन्शाखा अलकसम ब्रिगेड ने 5000 स्यदिक इसराइली सैनिकों को निशाना बनाया और उन में से करीब 500 इसराइली सैनिकों को मार डाला है हालागि ऐसा कोई आंकड़ा इसराइल की ओर से जारी नहीं किया गया है हमास नेता सिनवार ने इसराइली सेन्य उपकरणों को नश्ट करने की संख्या के बारे में भी बढ़ा चड़ा कर दावा करते हुए कहा कि हमास ने 750 इसराइली सेन वाहनों को तबाह कर दिया है सिन्वार ने इसराइल का जिक्र करते हुए कहा कि उसके कब्जे को मान लेने की शर्तों पर कभी समझोता नहीं होगा और नहीं हमास कभी सरंडर करेगा दूसरी तरफ इसराइल के प्रदान मंतरी बנजमीन नतनियाहू ने गाजा का दोरा किया है और साफ शब्दों में कहा कि हम फिर साफ कर देना चाहते हैं कि इसराइली सेना इस जंग को तक तक बंद नहीं करेगी जब तक भो गाजा में मौजूद हर अदनकी संगतन का, कवसा अखट नहीं कर देती अमस शोग्छती शूब ननसी बाइदन अनी मारीक अमदता इतना शल अर्दות अब्रीत बमौद बित्ग्न अमदा שतומכת במאמץ המלחמתी שלנו अमरते इत्मों लनसी बाइदन अनाखोनी लखेम आद लनीचाखोन अमुखलत इकाख कामा जमान शजज़ इकाख अलाकि इसराइल के भीशन हमलों से गाजा लगबग तबाह हो चुका है जरा देखिए पलस्तिनी किस हालात में पहुँच चुके है इसराइल के ऑपरेशन स्वार्ड आउफ आईरन के तहट इसराइल ने सबसे ज़्यादा भीशन हमले उत्तरी गाजा में किये है साल 2023 में गाजा पट्टी में हुए इसराइली हमलों में अब तक एक लाग से ज़्यादा इमारतें गाजा में तबाह हो चुके उत्तरी गाजा की लगबग 11 लाक क्यावादी में से 85 फीसदी फलिस्तिनी हमास समर थक भाग चुके हैं ज्यादा तर फलिस्तिनी उत्तरी गाजा से दक्षिनी गाजा की तरफ भागे हैं इसराइल की IDF का दावा है कि उसने 7 अक्टूबर से अब तक 22,000 से अधिक टारगेट्स पर हमला किया है और उन्हें तबाह कर दिया है 80 दिनों से ज्यादा की जंग में इसराइल ने हमास के हर उस ठिकाने को तबाह किया है जहां से हमास या तो हमला कर रहा था या फिर उसके लड़ाके च्छिपे हुए थे अमेरिकी मेडिया की रिपोर्ट के मताबिक इसराइल ने दक्षनी गाजा में भयानक बंबारी शुरू कर दी है दक्षनी गाजा में इसराइली वायू सेना 907 किलो के सैक्रो बं गिरा रही है एक्सपोर्ट्स के मताबिक अमेरिका ने भी किसी देश के रिहाईशी इलाके में इतने बम नहीं गिराए है कुल मिलाकर हमास, हिजबुला, कूथी और इरान इसराइल के लिए नासूर बनते जा रहे हैं अब देखना होगा इरान अपने कमांडर की मौक का बदला कैसे लेगा